Mother goat और टाइगर। बाघिन ने एक प्यारे से बच्चे को जन्म दिया था। वो अपने बच्चे को प्यार से दूध पिला रही थी कि तभी उसे शिकारियों के आने की आहट होती है। तब वो कहती है, ये तो शिकारियों की गंध है, लगता है शिकारी इसी तरफ आ रहे हैं, मुझे कैसे भी करके मेरे बच्चे को बचाना होगा। बाघिन अपने नन्हे बच्चे को पत्तियों से ढक देती है और खुद शिकारियों के सामने आती है। बच्चे को जन्म देने की वजह से वो पहले से ही कमजोर थी, इस वजह से शिकारी बाघिन का शिकार करके उसे अपने साथ ले जाते हैं और बाघिन का बच्चा बच जाता है। उसी दिन गांव से एक चरवाहा अपनी भेड़ बकरियां चराने जंगल आता है। उसे पत्तियों में कुछ हलचल दिखाई देती है। वो पत्तियों को हटाकर देखता है तो वहां पे एक नन्हा सा बाघिन का बच्चा, जिसे देखकर उसे बहुत ही दया आती है।
अरे ये तो मासूम बाघिन का बच्चा बाघ है। बेचारा, इस खून को देखकर तो लगता है कि इसकी माँ इस दुनिया में ही नहीं रही। मैं इस बच्चे को ऐसे अकेला नहीं छोड़ सकता।
चरवाहा उस बाघिन के बच्चे को लेकर अपने घर आता है। उसे दूध पिलाकर बाकी के जानवरों के साथ रख देता है, पर भेड़ बकरियां तो उस बाघ से दूर ही रहती थी। एक बार चरवाहे को किसी काम से 3-4 दिन के लिए जाना था, इसीलिए वो बाघ को अपनी भेड़ बकरियों के साथ रख देता है। बाघ बकरियों के साथ रहता है, पर बकरियां बाघ के पास नहीं जाती। तब एक बकरी कहती है,
अरे बाप रे, ये तो बाघ का बच्चा है, पता नहीं मालिक ने इसे हमारे साथ क्यों रखा। अरे ओ सहेलियों, इससे ना तुम दूर रहना, मैंने सुना है कि बाघ बड़े खतरनाक होते हैं।
बकरियां उस बाघ से डर के मारे दूर रहने लगती है। बाघ को अब बहुत तेज भूख लगने लगती है। भूख के मारे वो रोते रहता है। उसका रोना सारी बकरियां अनदेखा करती है, पर वहीं पर रहने वाली रूपा नाम की बकरी उस बाघ के पास आती है। उसे उस बच्चे पर बहुत ही दया आती है और वो कहती है,
बेचारा बच्चा कैसे भूख के मारे रो रहा है। चुप हो जाओ मेरे बच्चे, रो मत, ये लो मेरा दूध पी लो।
रूपा बाघ को दूध पिलाती है। बाघ भी दूध पीकर अपनी भूख मिटाता है। अब बाघ रूपा को ही अपनी माँ समझकर उसके साथ रहने लगता है। जब कभी बाघ भूखा रहता तब रूपा उसे दूध पिलाकर उसकी भूख मिटा देती थी। बाघ उन सब में अब घुल मिल रहा था।
सबके साथ बाघ के बच्चे को देखकर चरवाहा भी खुश था। इस तरह से कुछ दिन बीत जाते हैं। अब बाघ बड़ा हो चुका था। एक बार की बात है, चरवाहा बाघ के साथ अपनी भेड़ बकरियां लेकर पहाड़ पर चरने गया था। भेड़ बकरियां चर रही थी तो चरवाहा थोड़ी देर के लिए आराम करते रहता है, पर उसी वक्त वहां एक भेड़िया आता है।
अरे वाह, इतनी सारी बकरियां, आज एक बकरी का तो शिकार करके ही रहूंगा।
भेड़िए को पता ही नहीं रहता कि भेड़ बकरियों के साथ बाघ भी है और वो रूपा का ही शिकार करने जाता है। तब बाघ अपने माँ का शिकार होते देख गुस्से से दहाड़ मारता है और भेड़िए को रूपा का शिकार करने से रोक लेता है। वो उसे मार मार कर वहां से भगा देता है। इस बीच बाघ के मुंह में भेड़िए का खून भी लग जाता है, जिसे देखकर बाकी की बकरियां तो बाघ से डरने लगती है। रूपा एक माँ थी, तब वो अपने बच्चे बाघ के बारे में सोचती है। बाघ अगर हमारे साथ रहा तो ये अकेला हो जाएगा। बाघ एक खतरनाक जानवर होता है जो यहाँ हमारे साथ नहीं रह सकता। उसे जंगल में ही जाना होगा। वो हमारी जान बचाएगा, पर बाकी बकरियों में हमेशा डर रहेगा कि कहीं एक दिन बाघ उनका शिकार न कर दे। बाघ को जंगल में जाना ही होगा, पर वो मुझे छोड़कर जाएगा भी नहीं। अब मुझे ही कुछ करना होगा ताकि वो जंगल चला जाए। अब तो रूपा भी बाघ से डरने लगती है। वो बाघ से दूर दूर रहने लगती है। रूपा बाघ को हमेशा भला बुरा कहती है। माँ का ये बर्ताव बाघ को समझ में आ जाता है और वो सोचता है,
आजकल मेरी माँ भी मुझसे दूर रहने लगी है, उनका भी बराबर है। अब मैं इनके साथ नहीं रह सकता, मेरा जंगल जाना ही ठीक रहेगा।
बाघ ऐसा सोचकर रूपा को जंगल जाने की बात बताता है। तब रूपा कहती है, बेटा तुमने बिल्कुल सही फैसला किया है, तुम्हारी सही जगह जंगल ही है। जाओ बेटा जाओ, पर हाँ, इस माँ को भूल मत जाना। जब कभी याद आए तो मिलने जरूर आया करना। खुश रहना मेरे बच्चे। बाघ जंगल जाके रहने लगता है और जब कभी उसे माँ की याद आती तो वो उसे मिलने आया करता है।
ऐसी और अमेजिंग कहानियों के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।
घोड़े की माँ हिरन। जंगल में सफेद घोड़ी एक बच्चे को जन्म देते ही मर जाती है। बेचारा बच्चा मरी माँ के पास बैठा था और जंगल के बाकी के जानवर दूर से ही बातें कर रहे थे। उसमें से हाथी कहता है,
अरे रे रे, बहुत बुरा हुआ बच्चे के साथ। बेचारा पैदा होते ही उसकी माँ मर गई। अब इसका क्या होगा?
अरे सही कहा हाथी भाई तुमने, माँ नहीं तो कुछ नहीं। अब इसकी देखभाल कौन करेगा? बिना माँ के ये तो जंगली जानवरों का शिकार बन जाएगा।
तभी हिरन आगे आती है और कहती है,
तुम सब मदद करने की बजाय ये क्या फालतू की बातें कर रहे हो? थोड़ी भी दया नहीं है क्या तुम्हें?
अरे हिरन, हमें भी तो हमारे बच्चे हैं, इसमें हम इस बच्चे का क्या कर सकते हैं? इतना ही है तो तुम इस बच्चे की मदद करो।
हाँ हाँ, आज से ये बच्चा मेरे साथ मेरा बेटा बन के रहेगा। मैं इसकी माँ बनकर इसकी देखभाल करूंगी।
हिरन ऐसा कहकर बच्चे को घर ले आती है। उसके पहले से ही दो बच्चे रहते हैं। घर में आते ही पहले वो बच्चे को अच्छे से साफ करके उसे दूध पिलाती है और हिरन बच्चों से कहती है,
बच्चों, आज से तुम सब भाई भाई बनकर एक साथ मिलजुल कर रहना, समझे?
बच्चे माँ की बात मानकर खेलने लगते हैं। हिरन के बच्चे भी घोड़े को अपना भाई समझते हैं। घोड़ा अब हिरन को ही माँ बुलाता और उसके आजू बाजू घूमते रहता। इस तरह से कुछ दिन बीत जाते हैं। अब बच्चे काफी बड़े हो जाते हैं। एक बार की बात है, हिरन अपने बच्चों से कहती है,
देखो बच्चों, मैं काम से बाहर जा रही हूँ, तुम यहीं पर खेलते रहना। और हाँ, मुसीबत के वक्त एक दूसरे का साथ कभी नहीं छोड़ना और मुसीबत का डट के सामना करना।
ऐसा कहकर हिरन वहां से चली जाती है। बच्चे खेलने लगते हैं। कुछ ही देर बाद वहां एक भूखा बाघ आता है। बच्चों को अकेला देखकर उसके मुंह में पानी आता है और वो मन ही मन में सोचता है,
अरे वाह, बच्चे अकेले ही खेल रहे हैं, आसपास कोई भी नहीं दिख रहा। वाह, आज कोई ना कोई तो हाथ लग ही जाएगा।
ऐसा सोचकर बाघ बच्चों पर हमला करने जाता है। हिरन के बच्चे बाघ से बिना डरे उसका सामना करने के लिए तैयार हो जाते हैं, पर घोड़ा है कि बाघ से डरने लगता है। वो हिरन के बच्चों से कहता है,
अरे चलो भागते हैं यहाँ से, नहीं तो ये बाघ हमें मार डालेगा।
अरे घोड़े, पता नहीं क्या माँ ने क्या कहा, मुसीबत का सामना करना चाहिए। इतने शरीर से बड़े हो गए फिर भी डर रहे हो। चलो हम सब मिलकर बाघ को अच्छा मजा चखाते हैं।
पर घोड़ा था डरपोक, वो हिरन के बच्चे को वहां अकेला छोड़कर भाग जाता है। पर हिरन के बच्चे बाघ से लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। तब तक हिरन भी वहां आ जाती है और वो अपने बच्चों के साथ मिलकर बाघ को अपने सींगों से मारने लगते हैं। भूखा बाघ हिरनों के हमले से घायल हो जाता है और मन ही मन में सोचता है,
बाप रे बाप, बच्चों का शिकार करने आया था पर खुद उनका शिकार बन गया मैं। यहाँ अगर और थोड़ी देर रुका तो मैं तो जान से ही मारा जाऊंगा। यहाँ से भाग जाना ही सही है।
बाघ वहां से दुम दबा के भाग जाता है। बिना डरे हिम्मत से बाघ का सामना करके वो अपनी जान बचा लेते हैं। कि तभी घोड़ा भी वहां आता है। हिरन के बच्चे माँ को घोड़े की भागने वाली बात बताते हैं। हिरन को बहुत ही दुख होता है और वो घोड़े से कहती है, बेटा, मैंने तुम्हें क्या भागना सिखाया? यूं मुसीबत के वक्त अपने भाइयों को छोड़कर जाना, ये तो मेरे परवरिश का हिस्सा नहीं था। आज तुमने मेरे परवरिश पर दाग लगा दिया। मुझे नहीं पता था कि तुम इतने डरपोक निकलोगे। दूर हो जाओ मेरे नजरों से, मुझे तुम्हारा चेहरा भी नहीं देखना। हिरन घोड़े की वजह से बहुत दुखी हो जाती है, पर घोड़ा भी माफी मांगने के बजाय वहां से चला जाता है। एक बार वो जंगल में घास खा रहा था कि उस पर भालू का हमला होता है, पर इस बार वो डरता नहीं बल्कि हिम्मत से सामना करता है, जिस वजह से भालू ही भाग जाता है। तब उसे उसकी गलती का एहसास होता है और माफी मांगने वो हिरन के पास आता है और कहता है,
माँ, मुझे माफ़ कर दो। आज मुझे आपकी शिक्षा का अनुभव हुआ है। मुझे मेरी गलती का एहसास हुआ है। मुझे माफ़ करके फिर से अपने साथ ही रहने का अवसर दीजिए माँ। आगे से मैं आपको कभी शिकायत का मौका नहीं दूंगा।
घोड़े की बात सुनकर माँ का दिल पिघल जाता है। हिरन उसे माफ कर देती है और फिर से सब एक साथ मिलजुल कर रहने लगते हैं।